बिहार में सत्रह वर्षों बाद समय से एक दिन पहले ही मानसून पूर्णिया के रास्ते सोमवार को प्रवेश कर गया। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार दो हज़ार छह में समय से पहले छह जून को मानसून ने प्रदेश में दस्तक दी थी। मानसून के दस्तक देते ही पटना समेत प्रदेश के चौबीस शहरों के अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई। प्रदेश में मानसून आगमन की मानक तिथि तेरह जून निर्धारित है। ऐसे में इस बार मानसून समय से एक दिन पूर्व आ गया है। उमस भरी गर्मी व लू से लोगों को अब राहत मिलने की उम्मीद है। प्रदेश में इसका प्रभाव अररिया, पूर्णिया, किशनगंज व कटिहार में बना हुआ है। बीते चौबीस घंटों के दौरान सर्वाधिक वर्षा पूर्णिया के दिगरा घाट में एक सौ पाँच दशमलव दो मिलीमीटर व पटना में छह दशमलव एक मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार दक्षिण पश्चिमी मानसून की उत्तरी रेखा मालदा व फारबिसगंज से होकर गुजर रही है। एक चक्रवातीय परिसंचरण का क्षेत्र पूर्वी उत्तर प्रदेश व इसके आसपास बना हुआ है। सोमवार को तैंतालीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस के साथ भोजपुर प्रदेश का सबसे गर्म शहर दर्ज किया गया। पटना के अधिकतम तापमान में एक दशमलव एक डिग्री गिरावट के साथ इकतालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। पटना समेत प्रदेश के शेखपुरा, भोजपुर, औरंगाबाद, नवादा, नालंदा, सिवान में लू एवं मोतिहारी में भीषण लू की स्थिति बनी रही। अगले चौबीस घंटों के दौरान मधुबनी, किशनगंज, सुपौल, अररिया, पूर्णिया और भागलपुर जिले में वज्रपात के साथ मेघगर्जन की चेतावनी है, जबकि प्रदेश के पूर्वी व पश्चिमी चंपारण, औरंगाबाद, भोजपुर, रोहतास, शेखपुरा, गया व नवादा में लू का प्रभाव बना रहेगा। प्रदेश में मानसून की सक्रियता बढ़ने से वातावरण में नमी की मात्रा बढ़ेगी। साथ ही निचले स्तर पर पूर्वी तथा पश्चिमी हवा का सम्मिश्रण होने के कारण अधिकतम तापमान तीस से चालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है। ऐसे में अभी लोगों के उमस भरी गर्मी लोगों को परेशान करेगी। वहीं प्रदेश में वज्रपात, आंधी तूफान बने रहने का भी पूर्वानुमान है। Bureau report, city post live.